दिल्ली के पास साइबर सिटी गुरुग्राम में मंगलवार शाम एक रेस्टोरेंट के मैनेजर पर तीन अज्ञात बदमाशों ने फायरिंग कर दी। पूरी घटना रेस्टोरेंट में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। घटना गुरुग्राम के सोहना रोड पर बने श्री राम ढाबे पर हुई, जब रेस्टोरेंट में दर्जनों ग्राहक मौजूद थे, फिर भी हमलावर बिना किसी खौफ के वारदात को अंजाम देकर फरार हो गए। घायल मैनेजर की हालत खतरे से बाहर है। साइबर सिटी में बदमाश कितने बेखौफ हैं, उसकी गवाह है ये सीसीटीवी की तस्वीरें। गुरुग्राम पुलिस दावा करती है कि वो रात में पूरे गुरुग्राम में 80 के करीब पुलिस नाके लगाकर रखते हैं, फिर भी बदमाशों में पुलिस का कोई खौफ नहीं है। घटना गुरुग्राम के सोहना रोड पर बने श्री राम ढाबा रेस्टोरेंट की है, जहां मंगलवार शाम करीब 8:45 बजे युवक रेस्टोरेंट में आए, बैठे और मेन्यू कार्ड देखने लगे। इतने में तीसरा युवक आया और दोनों बैठे हुए युवकों को इशारा करते हुए रेस्टोरेंट के अंदर जाने के लिए बुलाता है। तीनों शख्स पिस्टल निकालते हैं और रेस्टोरेंट में घुसते ही ताबड़तोड़ फायरिंग कर देते हैं। हमलावरों ने सीधा काउंटर पर बैठे मैनेजर किशन पर फायरिंग करते हैं, जिसमें एक गोली मैनेजर को दाएं हाथ में लगती है। गोलियों की गूंज सुनते ही रेस्टोरेंट में हड़कंप मच जाता है। पीड़ित मैनेजर की माने तो कुछ दिन पहले कुछ युवक शराब पीकर रेस्टोरेंट में आए थे, जिनसे रेस्टोरेंट कर्मचारी की हाथापाई हुई थी। हमलावरों ने रेस्टोरेंट पर करीब 4 राउंड फायर किए। एक गोली दीवार में लगी तो वहीं रेस्टोरेंट से भागते समय भी हमलावरों ने हवाई फायर भी किए। पुलिस को मौके से चली हुई गोलियां और खोल भी मिले हैं। घायल मैनेजर का इलाज करने वाले डॉक्टर की माने तो गोली किशन के पेट में लगती हुई दाएं हाथ में लगी, जिसका ऑपरेशन करके निकाल दिया गया और घायल मैनेजर की हालत अब खतरे से बाहर है।
अपना नाम बताओ।
किशन।
किशन, क्या हुआ था ये बताओ जरा।
मैं रेस्टोरेंट में रिसेप्शन में खड़ा था, अचानक से दो लड़के बाहर से आए और आते ही फायरिंग कर दी उनने मेरे ऊपर।
कहाँ आपको चोट लगी?
मेरे पेट से गोली लगते हुए हाथ को चीर के बाहर निकल गई।
क्या आपने देखा उन लोगों को कभी? क्या कुछ हुआ था ऐसा कोई झगड़ा वगैरह या?
हाँ, पहले आए थे, इन्होंने धमकी वगैरह भी दी थी रेस्टोरेंट में।
अच्छा, क्या जानते हैं आप उनको पहले से?
नहीं, जानकार नहीं है, ऐसा कोई नहीं, वो नहीं है, ऐसा कोई क्लू नहीं है।
किस बात को लेकर झगड़ा हुआ था पहले कुछ जो आप बता रहे हैं?
ये लोग पहले ड्रिंक करके, बहुत सारे ड्रिंक करके आए थे, कस्टमर्स को परेशान कर रहे थे और एक हमारे स्टाफ के लड़के को भी मार दिया था जिसका सर फट गया था।
अच्छा,
तो उसी हिसाब से इनसे हाथापाई हुई थी हमारी, फिर इन लोगों को हमने प्रशासन के हवाले कर दिया था।
उसी का बदला लेने आज आए थे।
हाँ।
सर, ये एक शख्स गोली लगा हुआ भर्ती हुआ है, क्या कंडीशन है, क्या कहाँ क्या गोली लगी है इसको?
जी, ये करीब 8:30 बजे के आसपास सोहना रोड से एक पेशेंट जिसको पुलिस लेके आई गन शॉट इंजरी का, और करीब 25-26 साल की उम्र का ये नौजवान, इसको दाईं बाजू में गोली के 2 जख्म थे और इसके अलावा इसके पेट पे भी निशान थे। और पेशेंट को जैसे हमने एग्जामिन किया, उसके एक्सरे वगैरह हुए, तो उसके दौरान एक गोली जो कि ये वो गोली है, बुलेट, ये बुलेट उसमें से इसके वुंड में से निकली है और इसके बावजूद जो उसका वुंड था वो हमने अच्छे से एक्सप्लोर किया और उसके अंदर अभी कोई गोली अंदर नहीं है एंड लकीली पेशेंट अभी वाइटल स्टेबल हैं और सेफ़ हैं।